नमस्ते फ्रेंड्स, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। पीएम मोदी तीन दिनों का ऑफिशियल विजिट पे रशिया और ऑस्ट्रिया जाने वाले हैं, जहां पे वो 8 और 9 जुलाई को रशिया में रहेंगे और 10 तारीख को वो ऑस्ट्रिया में रहेंगे। जहां तक बात किया जाए पीएम मोदी का इस रशिया विजिट के बारे में, तो लगभग पांच सालों के बाद पीएम मोदी रशिया जा रहे हैं। वहीं पे जितना एक्साइटेड इंडियन मीडिया है उतना ही excited western media plus USA भी है, जहां पे हम इस विजिट को काफी पॉजिटिव तरीके से देख रहे हैं। वहीं पे जो वेस्टर्न कंट्रीज है और यूएस है वो इस विजिट को काफी नेगेटिव तरीके से देख रहे हैं। और जहां तक बात किया जाए इस पूरे दौरे के बारे में, तो ये दौरा हमारे लिए काफी महत्वपूर्ण है। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, इसको हम समझते हैं। geopolitics में आपके देश का वैल्यू तभी तक रहता है जब पूरे दुनिया को ये लगे कि उसे आपसे फायदा हो सकता है। बीते कुछ सालों में भारत की इकॉनमी काफी अच्छे तरीके से उभर के आया है और बहुत सारे जो इंडियन लोग हैं जो अलग-अलग देशों में काम कर रहे हैं उनका भी एक काफी अच्छा ग्लोबल इमेज बना है, जहां पे वो बड़े-बड़े कंपनीज में काफी इन्फ्लुएंशियल पोजीशन पे हैं। और जहां तक बात किया जाए रशिया और भारत के संबंधों के बारे में, तो हम बहुत हद तक ये कह सकते हैं कि रशिया के साथ हमारे संबंध काफी अच्छे हैं, जहां पे रशिया भारत के बारे में कोई भी ऐसा नेगेटिव स्टेटमेंट नहीं देता है और साथ में भारत भी कुछ ऐसा ही करता है। लेकिन इसका कहीं से ये मतलब नहीं है कि हम रशिया के ऊपर आंख बंद करके भरोसा कर लें और हम अपना विस्तार ना करें। एक छोटा सा मैं एग्जाम्पल रखना चाहूंगा। किसी टाइम पे पाकिस्तान को यूएसए अपने गोदी में खिलाया करता था, लेकिन आज वही पाकिस्तान है जिसको कि ऑलमोस्ट इग्नोर करके रख दिया है यूएस। उसके पीछे का वजह यह है कि पाकिस्तान एज एन कंट्री वो अपने आप को डेवलप नहीं कर सका, वो अपने आप को विस्तार नहीं कर सका। लेकिन वहीं जहां तक बात किया जाए भारत के बारे में, तो साल 2014 से एक जो ट्रेंड हमें देखने को मिला है वो ये है कि पहले जहां पे हम डिफेंस के मामले में बहुत हद तक रशिया के ऊपर डिपेंडेंट थे, वहीं पे अगर आप आज के बारे में बात करें तो हम ये कह सकते हैं कि डिफेंस के मामले में कम से कम हम लोगों का एक अच्छा विस्तार हुआ है, जहां पे हम आज भी रशिया के ऊपर डिपेंडेंट हैं। लेकिन इसके अलावा हम यूएसए हो गया, फ्रांस हो गया, इसराइल हो गया, या और भी देशों को हम एक्सप्लोर कर रहे हैं अपने डिफेंस के ज़रूरतों के लिए। और साथ में हम ये भी कोशिश कर रहे हैं कि हम मेक इन इंडिया पे अधिक से अधिक फोकस करें। जब हम ये अखबारों में पढ़ते हैं कि भारत रशिया से डिस्काउंटेड कीमत पे ऑयल परचेस कर रहा, तो हमें एक बात का और भी ध्यान रखना है कि क्या सिर्फ भारत ही परचेस कर रहा। इससे क्या हुआ कि हमें ये समझ में आएगा कि रशिया के संबंध और किसके किसके साथ अच्छे हैं। तो रशिया के संबंध है चाइना के साथ भी बीते कुछ सालों में काफी अच्छे हुए हैं। और जहां तक बात किया जाए रशिया के डिस्काउंटेड ऑयल के बारे में, तो चाइना भी बढ़ चढ़कर रशिया से ऑयल परचेस किया है। और कल ही मैंने एक वीडियो बनाया था जहां पे मैंने बताया था कि किस तरीके से रशिया और चाइना के बीच में ऑयल और गैस का पाइपलाइन डाला जा रहा साइबेरिया के थ्रू। तो कहने का मतलब है कि हमें बहुत एक्साइटेड नहीं होना चाहिए जब भी हम रशिया या व्लादिमीर पुतिन के बारे में बात करते हैं। तो कहीं ना कहीं हमें एक वो सिचुएशन डेवलप करना है जहां पे हम भी रशिया को कुछ इस तरीके से एक्सपोर्ट कर पाएं, जिसके कारण रशिया किसी भी तरीके से भारत के ऊपर डिपेंडेंट हो जाए। और अगर बात किया जाए रशिया और यूक्रेन वॉर के बारे में, तो अब तक भारत की तरफ से कोई भी ऐसा स्टेटमेंट नहीं दिया गया है जहां पे भारत रशिया को क्रिटिसाइज किया है। भारत ऑलमोस्ट एक स्टेटमेंट का इस्तेमाल हर वक्त करता है कि अगर दो देशों के बीच में अगर किसी भी बात को लेकर अगर विवाद है तो कोशिश किया जाए कि वो दोनों देश आपस में बैठें और बहुत ही बायलैटरल तरीके से उस चीज़ को रिजॉल्व करें। और उसके बाद हम लोगों ने तकरीबन सभी ग्लोबल प्लेटफॉर्म से यही कहा है कि आज के डेट में डायलॉग और डिप्लोमेसी ही पहला और आखिरी ऑप्शन होना चाहिए किसी भी चीज़ को रिजॉल्व करने के लिए। तो कितनी बार ये स्टेटमेंट सुन के काफ़ी बैलेंस्ड भी लगता है और कितनी बार अगर आप देखें तो ये रशिया के फेवर में भी रहता है। उसके बाद अगर आप देखेंगे तो 9 जुलाई को नेटो कंट्रीज के जो मेंबर्स हैं वो मिलने वाले हैं, वहीं दूसरी तरफ व्लादिमीर पुतिन और पीएम मिलने वाले हैं, जहां पे अब तक भारत रशिया को क्रिटिसाइज नहीं किया है Russia-Ukraine war के कारण। वहीं दूसरी तरफ जो नेटो के मेंबर कंट्रीज है वो बढ़ चढ़कर व्लादिमीर पुतिन को क्रिटिसाइज किए हैं और रशिया के ऊपर सैंक्शंस लगाया गया है। तो कहने का मतलब है कि ये जो टाइमिंग है मिलने का व्लादिमीर पुतिन से, ये टाइमिंग अपने आप में बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। और किसी भी तरीके से आने वाले 2-3 महीने में अगर व्लादिमीर पुतिन भारत आते हैं तो ये कहीं ना कहीं हमारे लिए एक बहुत बड़ी बात होगी, जहां पे हम पूरे दुनिया को ये बता सकेंगे कि रशिया के साथ हमारे संबंध अच्छे हैं और हम उस पोजीशन में हैं जहां पे हम रशिया को अपने देश में होस्ट कर सके, जैसा कि चाइना ने किया था। क्योंकि नेटो मेंबर कंट्रीज और पीएम मोदी और व्लादिमीर पुतिन का मिलने का जो डेट है वो एकदम से आसपास का डेट है, तो कहीं ना कहीं जो ग्लोबल मीडिया है वो इस चीज को और भी बढ़ चढ़कर छापेंगे। इसी बीच कुछ और भी इंपॉर्टेंट डिस्कशंस होने वाले हैं भारत और रशिया के बीच में, जहां पे I am sure कि आप लोगों को याद होगा जहां पे कुछ भारत के लोगों को गलत तरीके से रशिया जॉब के बहाने ले जाया गया और वहां पे उनको रशियन आर्मी में रिक्रूट कर दिया गया और उनको as an front line soldier बना दिया गया, जिसको लेके गवर्नमेंट ऑफ इंडिया काफी नाराज थे और समय दर समय इस नाराजगी को रशिया के सामने वो रिप्रेजेंट भी किए हैं और साथ में रशिया से ये उम्मीद भी किए हैं कि किसी भी तरीके से जो इंडियन लोग हैं उनको इस वॉर में ना घसीटा जाए और खास करके गलत तरीके से ना घसीटा जाए। और इसके अलावा भी क्योंकि अभी भी हम बहुत हद तक रशिया के ऊपर डिपेंडेंट है और रशिया के पास एक बहुत ही बेहतरीन एयर डिफेंस सिस्टम है जिसका नाम है एस फोर हंड्रेड, जिसके बारे में वेस्टर्न कंट्रीज भी ये मानते हैं कि ये काफी अपने आप में जबरदस्त एयर डिफेंस सिस्टम है, जिसकी रिलायबिलिटी की अगर आप बात करें तो ये यूएस के जो एयर डिफेंस सिस्टम है या जो इसराइल के पास एयर डिफेंस सिस्टम है उनसे ज्यादा है। और बाकायदा ये एग्जैक्ट मैं स्टेटमेंट कोट कर रहा हूं आपको वेस्टर्न मीडिया का। तो हम बहुत हद तक कह सकते हैं कि पीएम मोदी और व्लादिमीर पुतिन का मिलना डायरेक्टली ये अपने आप में काफी इंपॉर्टेंट है। और वहीं पे अगर बात किया जाए भारत और रशिया के ट्रेड डेफिसिट का, तो ये कहते हुए थोड़ा अनकंफर्टेबल महसूस हो रहा है, जहां पे भारत रशिया के साथ भी ट्रेड डेफिसिट में है। कहने का मतलब है कि नो डाउट हम रशिया से ऑयल परचेज करते हैं, लेकिन भारत की जहां तक आप बात करें तो ये मानना थोड़ा मुश्किल है कि हमारे पास कैपेबिलिटीज नहीं है। जितना हमारा जनसंख्या है, जितना हमारे में कैपेबिलिटीज है, कहीं ना कहीं हम अपने लोगों का अंडर यूटिलाइजेशन करते हैं। जहां पे अब समय आ गया है जहां पे सेंटर और स्टेट्स को मिल बैठ के बहुत ही कलेक्टिव तरीके से स्किल डेवलपमेंट के ऊपर काम करना है। हम सिर्फ इतिहास के सुनहरे पन्नों को पलट के हम ये नहीं कह सकते हैं कि भारत किसी टाइम में पूरे दुनिया को अपने सामान को बेचा करता था। वहीं पे अगर आप अपने पड़ोसी मुल्क चाइना की बात करें तो चाइना इतना ज़्यादा अपने रिसर्च एंड डेवलपमेंट में इन्वेस्टमेंट करता है कि अगर आप उन सब आर्टिकल्स को खुद से पढ़ेंगे तो आपको कहीं ना कहीं रियलाइज होगा कि हम आज के डेट में कितना ज़्यादा पीछे हैं। और इसके पीछे का जो वजह है वो सिर्फ और सिर्फ स्टेट्स और सेंटर के बीच में जो कोऑर्डिनेशन नहीं है वो जिम्मेदार है। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.